Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपके एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 10th बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में history का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है भूमंडलीकृत विश्व का बनना। और आज हम बात करेंगे इस चैप्टर के पाठ परिचय यानी कि चैप्टर के इंट्रोडक्शन की। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज की इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board यानी कि पांच स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है NCERT से। कई सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। ऑलराइट, चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। आज हम जानेंगे history के चैप्टर नंबर थ्री भूमंडलीकृत विश्व का बनना, जो चैप्टर का नाम है उसका पाठ परिचय, इंट्रोडक्शन पार्ट। अब आप कहेंगे इंट्रोडक्शन की क्या जरूरत है, तो सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन की जरूरत होती है भाई। किसी व्यक्ति से आप मिलते हैं तो उसके बारे में और कुछ जाने, उसके बारे में ज्यादा डिटेल जाने, उसके पहले इंट्रोडक्शन जरूरी होता है। तो ठीक इसी तरीके से पूरे चैप्टर को आप जाने उसके पहले उसका इंट्रोडक्शन तो जान लो, वो चैप्टर कहना क्या चाहता है, उस चैप्टर में कौन-कौन सी बातें हैं। ठीक है, चलिए तो इसका <clears throat> जो है चैप्टर का टाइटल जो है उसको समझते हैं, भूमंडलीकृत विश्व का बनना। यानी कि जब दुनिया के देश एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, वो भी किस तरीके से आर्थिक रूप से जुड़ जाते हैं, तो उसको कहा जाता है भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण, या जिसे हम ग्लोबलाइजेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्लोबलाइजेशन भी कहते हैं। <coughs> ऑलराइट, क्लियर। तो अब हम इसमें आज देखेंगे आधुनिक युग से पहले। अभी तो हम आधुनिक युग में जी रहे हैं, मॉडर्न एरा में जी रहे हैं, ठीक है। अभी हमें पता है कि दुनिया के देश एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, ठीक है। दुनिया के देशों में एक देश, एक देश की, अ, संस्कृति, एक देश की अर्थव्यवस्था, एक देश की राजनीतिक व्यवस्था दूसरे देश से परिचित हो रही है। इन सब चीजों का आवागमन भी हो रहा है। लेकिन आज के युग के पहले ये चीजें कैसी थी, क्या था आज के युग का पहले का युग? क्या आज के पहले के युग में, आधुनिक युग के पहले भी भूमंडलीकरण का कंसेप्ट था, ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट था? तो चलिए समझते हैं।
आधुनिक युग से पहले की हम बात करें तो सबसे पहला टॉपिक इसमें आएगा रेशम मार्ग का, सिल्क रूट का। अब ये रेशम मार्ग या सिल्क रूट क्या है? तो भाई चाइना का नाम तो आप सभी ने सुना है, ठीक है। चाइना विश्व के नक्शे पर किस दिशा में है? पूरब में है, ठीक है। बाकी की कंट्रीज चाइना के कंपैरिजन में किस डायरेक्शन में जाती हैं? वेस्ट में जाती है, पश्चिम में। तो ईस्ट से वेस्ट तक को जोड़ने वाला जो व्यापारिक मार्ग था उसको रेशम मार्ग या सिल्क रूट कहा जाता था। अब इस मार्ग को सिल्क रूट ही क्यों कहा गया? क्यों कहा गया इसको सिल्क रूट? क्योंकि चीन से रेशम का निर्यात दुनिया के अन्य देशों की तरफ होता था और रेशम के साथ साथ दूसरी चीजों का भी निर्यात होता था। साथ ही साथ उसी मार्ग से फिर पश्चिमी देशों से चीन की तरफ, पूर्वी देशों की तरफ बाकी चीजों का निर्यात भी होता था, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट चलता रहता था। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि आधुनिक युग से पहले भी ये सारी चीजें यानी कि भूमंडलीकरण की जो व्यवस्था है वो विद्यमान थी। भोजन की यात्रा भी हुई। कैसे? आज जो आप आलू खाते हो, सबसे पहले आलू का एग्जाम्पल लेते हैं, तो आलू क्या भारत की उपज है? जी नहीं, आलू है पुर्तगाल में हुआ था भैया। आलू कहाँ? पुर्तगाल की उपज है, उसका जन्म स्थान आलू का पुर्तगाल है। पुर्तगाल से पूरी दुनिया में फैला और आलू ऐसा है कि आलू के बिना आप रहते नहीं हो, हर चीज में आलू, ठीक है। स्पेगेटी, स्पेगेटी जिसे हम नूडल कहते हैं, नूडल्स, ठीक है, यहाँ का नहीं है, चाइना का है। चाइना के पहले भी वो कहाँ था, कहाँ की है वो देन, उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो चीजों का आदान प्रदान हुआ, भोजन का आदान प्रदान हुआ, विजय, बीमारी और व्यापार, इन सब का भी आदान प्रदान हुआ। जी हाँ, सारी बीमारियां दुनिया के एक देश में ही नहीं पाई जाती हैं, ठीक है। एक देश से बीमारी दूसरे देश में आई, जैसे कि कोरोना बीमारी हम सभी ने सुना है कि भाई चाइना में पैदा हुई थी और चाइना से पूरी दुनिया में फैल गई। तो ठीक इसी तरीके से पुरानी बीमारियां भी दुनिया के किसी एक देश में उत्पन्न हुई थी और फिर जब लोगों का आवागमन बढ़ा, व्यापार बढ़ा, एक, एक देश से दूसरे देश में लोग आने जाने लगे, तो बीमारियों को भी अपने साथ लेके गए थे, ठीक है। फिर हम बात करेंगे कब की? <clears throat> 19वीं शताब्दी की, 1815 से 1914 तक की। 19वीं शताब्दी 1815 से 1914 तक की हम बात करेंगे, जिसमें हम जानेंगे विश्व अर्थव्यवस्था के उदय के बारे में, तकनीक की भूमिका के बारे में, 19वीं सदी के आखिर में उपनिवेशवाद के बारे में और रिंडरपेस्ट या मवेशी प्लेग के बारे में जानेंगे, ठीक है। चलिए फिर फिर भारत में अनुबंधित, भारत से अनुबंधित श्रमिकों का जाना, इन्हें कहा जाता था गिरमिटिया मजदूर, अनुबंधित श्रमिकों को। अब ये अनुबंधित श्रमिक या गिरमिटिया मजदूर क्या होते थे? इनको एक एग्रीमेंट के तहत दूसरे देश में भेजा जाता था, ठीक है, काम करने के लिए भेजा जाता था। फिर विदेशों में भारतीय उद्यमी यानी कि दुनिया के दूसरे देशों में भारत के बड़े-बड़े उद्योगपतियों ने कैसे अपने उद्योग लगाए, ठीक है। फिर भारतीय व्यापार, उपनिवेशवाद और वैश्विक व्यवस्था के बारे में जानेंगे।
फिर आएगा तीसरा टॉपिक, महायुद्धों के बीच अर्थव्यवस्था। महायुद्ध कौन कौन से युद्धों की बात हो रही है? First and second world war. आपने नाइन्थ क्लास में चैप्टर नंबर थ्री में फ़र्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। तो महायुद्ध के दौरान, first and second world war के दौरान, प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दुनिया की अर्थव्यवस्था किस तरीके की थी उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक होगा इसमें युद्धकालीन रूपांतरण। युद्ध के दौरान जो रूपांतरण हो रहा था, जो चेंजेस आ रहे थे, जब युद्ध हो रहा है उसी समय क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिलते हैं वो। युद्धोत्तर सुधार, जब युद्ध खत्म हो गया तो युद्ध के बाद दुनिया की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए, संभालने के लिए कौन-कौन से सुधार करे गए। फिर बड़े पैमाने पर उत्पादन और उपभोग को जानेंगे। महामंदी, फिर दौर आता है महामंदी का भी, तो पूरी दुनिया ने महामंदी का सामना कैसे किया, भारत पर महामंदी का असर कैसे पड़ा, ठीक है। फिर जानेंगे युद्ध के बाद के समय को, विश्व अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण के समय को, कि युद्धों के दौरान first and second world war के दौरान जो समस्याएँ आई थी, जिसके कारण पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था हिल गई थी, जिसे पूरी दुनिया को महामंदी का सामना करना पड़ा था, तो उसके बाद विश्व अर्थव्यवस्था का फिर से पुनर्निर्माण कैसे किया गया, यानी कि ग्लोबल इकोनॉमी का रिकंस्ट्रक्शन कैसे किया गया, उसके बारे में जानेंगे। फिर युद्धोत्तर बंदोबस्त और ब्रेटन वुड्स संस्थान, ठीक है, युद्ध के बाद कैसे बंदोबस्त करे गए, ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस क्या था, इसने क्या घोषणा करी, क्या-क्या इस दौरान नए प्रोविजंस लाए गए, कि नई संस्थाओं का जन्म होता है इस दौरान, वो सब जानेंगे। फिर प्रारंभिक युद्धोत्तर वर्ष, शुरुआती युद्ध के साल कैसे थे। फिर अनौपनिवेशीकरण और स्वतंत्रता, क्या जानेंगे, अनौपनिवेशीकरण और स्वतंत्रता के बारे में जानेंगे। फिर ब्रेटन वुड्स का समापन और वैश्वीकरण की शुरुआत, ब्रेटन वुड्स का समापन कैसे होता है, ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत पूरी दुनिया में कैसे होती है। इस तरीके से इन टॉपिक्स, इन इन टॉपिक्स को हमें इस चैप्टर में कवर करना है। और जैसे ही चैप्टर खत्म होता है, NCERT के आपके अगले पेज में चैप्टर खत्म होने के बाद दिए रहते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर, तो उन सारे क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे, जिनको हम कहते हैं NCERT सॉल्यूशंस। तो पूरे क्वेश्चन आंसर आपकी बुक के क्वेश्चन आंसर सॉल्व कराए जाएँगे NCERT सॉल्यूशन के फॉर्म में। फिर बात आएगी किसकी, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। किसकी, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो टोटल तीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इस चैप्टर के आपको कराए जाएंगे। कितने? तीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्न, जिसमें होगा क्वेश्चन नंबर वन से लेके थर्टी तक और उसके होंगे चार ऑप्शन। चार ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को आपको राइट टिक करना है। ठीक है, बड़े ही मजेदार सेशन होगा। फिर होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेशन। जी हाँ, NCERT सॉल्यूशंस हम करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी करेंगे, उसके अलावा हम करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर में क्या होंगे, कितने सवाल होंगे? <clears throat> इसमें होंगे आपके बीस सवाल। अब बीस सवाल कैसे होंगे? बीस सवाल वैसे होंगे जैसे आपके एग्जाम में आते हैं, सीधी बात है। अति लघुत्तरीय प्रश्न कितने होंगे? दस। उसके बाद होंगे आपके लघुत्तरीय प्रश्न पांच और उसके बाद होंगे आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पांच। इस तरीके से टोटल बीस एम आई क्यू यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हम करेंगे। और इसके बाद बारी आएगी कंप्लीट चैप्टर रिवीजन की। ठीक है, यानी कि इस चैप्टर का पूरा रिवीजन कराया जाएगा इतना सब कंप्लीट कराने के बाद। तो ये रहा चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट, जिसमें हमने इस चैप्टर के बारे में बेसिक जानकारी इकट्ठी कर ली है और इस फॉर्मेट में topic wise with question answer and practice session और रिवीजन के साथ ये चैप्टर हम कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, तो चैप्टर का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट तो आपको समझ में आ गया कि कैसे हमें इस चैप्टर को पढ़ना है। ठीक है, तो अब क्या करना है, अब एक काम करना है आपको कि नोटिफिकेशन बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर देना है। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और हर एक सेशन को आप तुरंत ही ज्वाइन कर पाए, आपसे एक भी वीडियो मिस ना होने पाए। ठीक है, चलिए, तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां जाके आप अवेल कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, यानी कि पांच स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है, NCERT से कवर कराया जाता है। स्पेशल कोर्सेस है हमारे पास वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.